नमस्कार, मैं हूं दीपाली श्रीवास्तव और आप देख रहे हैं Satya Hindi dot com. Satya Hindi dot com के इस खास कार्यक्रम suniye cinema में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। वैसे तो इन दिनों बॉलीवुड में काफ़ी कुछ चल रहा है, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत का केस कहीं और से शुरू होकर कहीं और आ चुका है। अब इस केस में ड्रग मामले में चौंकाने वाले खुलासे आए दिन हो रहे हैं, तो वहीं केस में एनसीबी ने reha chakraborty के भाई शौविक चक्रवर्ती और हाउस मैनेजर सैमुअल मिरांडा को तो पहले ही गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन इसके बाद एनसीबी ने ड्रग्स के खरीद के आरोप में एक्ट्रेस reha chakraborty को भी हिरासत में ले लिया। रिया की गिरफ्तारी के बाद उनके वकील सतीश मानशिंदे ने प्रतिक्रिया भी दी थी और उन्होंने कहा कि रिया की गिरफ्तारी से न्याय के साथ धोखा हुआ है। सुशांत सिंह राजपूत को ड्रग का आदी बताते हुए उन्होंने ये भी कहा कि तीन केंद्रीय एजेंसियां उस महिला के पीछे बुरी तरह से पड़ी हुई हैं जो एक ड्रग एडिक्ट से प्यार करती थी। रिया की गिरफ्तारी के बाद सोशल मीडिया पर भी काफ़ी लोगों ने reha chakraborty को सपोर्ट किया, तो वहीं कुछ लोगों ने उनकी गिरफ्तारी पर खुशी जाहिर की। तो वहीं इसके अलावा वकील सतीश मानशिंदे ने reha chakraborty और शौविक चक्रवर्ती की जमानत याचिका कोर्ट में दायर की थी, लेकिन सेशंस कोर्ट ने शुक्रवार को उन दोनों जमानत याचिका को खारिज कर दिया। अब उनके वकील हाई कोर्ट में याचिका दाखिल करेंगे। reha chakraborty को 22 सितंबर तक न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है और एनसीबी ने ये दावा किया है कि Rhea Chakraborty syndicate, drug syndicate की एक्टिव मेंबर थी और एक्टर सुशांत सिंह राजपूत के लिए वो ड्रग्स हासिल करती थी। तो इस केस में राजनीतिक सरगर्मियां भी काफ़ी तेज हो चुकी हैं। इसी बीच बिहार बीजेपी के कला एवं संस्कृति प्रकोष्ठ ने सुशांत सिंह राजपूत के लिए न्याय के को लेकर एक पोस्टर शेयर किया है, एक अभियान जैसा छेड़ रखा है। जिस एक पोस्टर जो शेयर किया गया है उसमें लिखा हुआ है, ना भूले हैं ना भूलने देंगे, साथ ये भी लिखा है सुशांत के लिए न्याय। इस पोस्टर के सामने आने के बाद सोशल मीडिया पर कई लोगों ने इसे बिहार विधानसभा चुनाव का एक मुद्दा बताया, तो कई लोगों ने इसका समर्थन किया ये कहते हुए कि इसी तरह से हमें सुशांत के लिए न्याय चाहिए। बता दें, सुशांत सिंह राजपूत का शव 14 जून को उनके बांद्रा स्थित अपार्टमेंट में मिला था। सुशांत के पिता ने पटना में reha chakraborty के खिलाफ एक प्राथमिकी दर्ज करवाई थी, जिसमें उन्होंने एक्ट्रेस पर उनके बेटे को आत्महत्या के लिए उकसाने और उसके धन का गबन करने का आरोप लगाया था। इस केस में तीन एजेंसियां सीबीआई, ईडी और एनसीबी जांच कर रही है। फिलहाल अभी इस केस में ये जांच होना बाकी है कि सुशांत सिंह राजपूत ने आत्महत्या की थी या उनकी हत्या की गई थी। फिलहाल जिस तरीके से इसमें नए नए ड्रग्स मामले सामने आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कई और लोगों के नाम सामने आए, आने वाले हैं, क्योंकि जानकारी है कि हो सकता है reha chakraborty कुछ और सेलेब्स के नाम बताएं जो ड्रग्स का सेवन करते हों, तो इसके बाद एनसीबी उनकी भी गिरफ्तारी कर सकती है।
काफ़ी जांच चल रही है, आगे काफ़ी जांच बढ़ चुकी है इस केस में। जो भी आगे पता चलेगा, जो भी आगे सामने आएगा, वो हम आपको अपडेट करते रहेंगे। आगे बढ़ते हैं तो अगली खबर यह है कि एक्ट्रेस kangna ranaut इन दिनों काफ़ी सुर्खियों में हैं और हाल ही में एक्ट्रेस वाई प्लस सिक्योरिटी के साथ मुंबई भी पहुंच गई। पिछले हफ्ते शिवसेना नेता संजय राउत के साथ हुई कंगना की बयानबाजी के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय ने कंगना को वाई प्लस सिक्योरिटी दी थी और इसी सुरक्षा के बीच एक्ट्रेस मुंबई पहुंची थी। देखिए, कंगना के मुंबई पहुंचने से कुछ देर पहले ही बीएमसी ने बांद्रा स्थित उनके मणिकर्णिका फिल्म ऑफिस के बाहर बनी एक बालकनी कुछ जगहों पर बुलडोजर चलवा दिया। बीएमसी का कहना था कि वह अवैध निर्माण के खिलाफ कार्रवाई कर रही है और इसके पहले नोटिस जारी कर कंगना से जवाब भी मांगा गया था। तो वहीं एक्ट्रेस kangna ranaut के ऑफिस में हुई तोड़फोड़ का मामला हाई कोर्ट भी पहुंच गया और कोर्ट ने कंगना के ऑफिस में तोड़फोड़ को लेकर सुनवाई की तारीख बाईस सितंबर दी। वहीं कंगना के वकील रिजवान सिद्दीकी ने हाई कोर्ट में बिना लीगल नोटिस के ऑफिस तोड़े जाने पर आपत्ति जताई। तो वहीं कोर्ट ने यह कहते हुए सुनवाई को बाईस सितंबर तक स्थगित कर दिया कि अगली सुनवाई तक कंगना के ऑफिस में कोई तोड़फोड़ नहीं की जा सकती। ऑफिस तोड़े जाने पर कंगना ने ट्वीट किया और लिखा, मणिकर्णिका फिल्म्स मेरे लिए एक इमारत नहीं बल्कि राम मंदिर ही है। आज वहाँ बाबर आए हैं, आज इतिहास फिर खुद को दोहराएगा, राम मंदिर फिर टूटेगा, मगर याद रख बाबर, ये मंदिर फिर बनेगा। जय श्री राम। तो वही एक्ट्रेस kangna ranaut ने बीएमसी की कार्रवाई पर एक ट्वीट किया और लिखा, मुझे पता तो था कि कश्मीरी पंडितों पर क्या बीती होगी, आज मैंने इसे महसूस किया और आज मैं इस देश को वचन देती हूँ कि मैं सिर्फ अयोध्या पर ही नहीं बल्कि कश्मीर पर भी एक फिल्म बनाऊंगी और अपने देशवासियों को जगाऊंगी। तो वही महाराष्ट्र सरकार और एक्ट्रेस kangna ranaut के बीच कसातानी काफ़ी बढ़ चुकी है और इसके बाद कंगना ने एक वीडियो भी जारी कर दिया। उन्होंने इसमें कहा, उद्धव ठाकरे तुझे क्या लगता है तूने फिल्म माफिया के साथ मिलकर मेरा घर तोड़ दिया, मुझसे बहुत बड़ा बदला लिया है। आज मेरा घर टूटा है, कल तेरा घमंड टूटेगा। ये वक्त का पहिया है, याद रखना हमेशा एक जैसा नहीं रहता। सीएम को तू करके संबोधित करने पर कंगना को न सिर्फ सोशल मीडिया पर लोगों ने, स्टार्स ने खरी खोटी सुनाई, बल्कि विक्रोली पुलिस थाने में उनके खिलाफ एफआईआर भी दर्ज करवाई गई। उन पर आरोप है कि उन्होंने महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के खिलाफ अपमानजनक भाषा का इस्तेमाल किया है। शिकायत में एक्ट्रेस के ट्वीट भी अटैच किए गए हैं और वीडियो का भी जिक्र किया गया है। इस पूरे मामले पर kangna ranaut की मां आशा रनौत का भी बयान सामने आया। उन्होंने कहा, महाराष्ट्र सरकार ने जो काम किया वो बहुत निंदनीय है, मैं उसका कड़े शब्दों में विरोध करती हूँ। मुझे इस बात की खुशी है कि पूरा भारतवर्ष मेरी बेटी के साथ है। मुझे अपनी बेटी पर गर्व है कि वो हमेशा सच्चाई के साथ रही हैं और आगे भी रहेंगी। मैं देश के गृह मंत्री अमित शाह का धन्यवाद करती हूँ जिन्होंने मेरी बेटी को सुरक्षा प्रदान करवाई। अगर उसे सुरक्षा नहीं मिली होती तो उसके साथ कुछ भी हो सकता था। फिलहाल अब महाराष्ट्र सरकार और kangna ranaut के बीच काफ़ी मुद्दा गर्म हो चुका है और ऐसा लग रहा है कि कोई गुंजाइश नहीं बची है सुलह की।
kangna ranaut लगातार बयानबाजी कर रही हैं, लगातार ट्वीट्स भी कर रही हैं, तो वहीं इसमें राजनीतिक सरगर्मियां भी तेज हो चुकी हैं। कई दल, कई पार्टी कुछ ना कुछ टिप्पणी कर रही हैं। फिलहाल आगे जो भी होगा हम आपको बताते रहेंगे। आप सभी को याद होगा कि साल 2018 में मीटू कैंपेन चला था, जिसमें बॉलीवुड में कई बड़ी हस्तियों के नाम सामने आए थे। कई लोगों पर सेक्सुअल हैरेसमेंट और रेप जैसे गंभीर आरोप लगे थे। ये मामला काफ़ी लंबा चला था, लेकिन पिछले एक साल से ये काफ़ी शांत हो चुका था। लेकिन हाल ही में मॉडल डिम्पल पावला ने डायरेक्टर sajid khan पर हैरेसमेंट के गंभीर आरोप लगाते हुए अपने इंस्टाग्राम पर एक पोस्ट शेयर की। उन्होंने लिखा, जब मीटू मूवमेंट स्टार्ट हुआ था उस वक्त कई लोगों ने sajid khan के बारे में बहुत सी बातें कही थी, लेकिन मुझ में इतनी हिम्मत नहीं थी क्योंकि मेरे पास कोई गॉड फादर नहीं था और मुझे अपने परिवार के लिए कमाना था, इसलिए मैं चुप रही। लेकिन अब मैं अकेली रहती हूँ, मेरे माता पिता मेरे साथ नहीं रहते, मैं सिर्फ खुद के लिए कमाती हूँ, इसलिए बताने की हिम्मत कर रही हूँ कि sajid khan ने मुझे सत्रह साल की उम्र में हैरेस किया था। उन्होंने आगे लिखा कि उसने मुझे छूने की कोशिश की थी, इतना ही नहीं, साजिद ने अपनी फिल्म हाउसफुल में रोल देने के लिए मुझे अपने सामने कपड़े उतारने के लिए भी कहा था। उन्होंने आगे कहा कि पता नहीं उसने अब तक ऐसा कितनी लड़कियों के साथ किया होगा, लेकिन मैं अब इसलिए सामने आकर बोल रही हूँ क्योंकि मुझे एहसास हुआ कि उसने मुझे बुरी तरह से प्रभावित किया। उस वक्त मैं बहुत छोटी थी, इसलिए मैंने चुप रहने का विकल्प चुना। पावला ने यह भी कहा कि sajid khan जैसे लोगों को जेल के अंदर होना चाहिए, ना सिर्फ कास्टिंग काउच के कारण बल्कि लोगों को उनके सपनों से दूर करने के लिए भी। डिम्पल की पोस्ट सामने आने के बाद लोगों ने सोशल मीडिया पर sajid khan की गिरफ्तारी की मांग की, तो वहीं साथ ही हैशटैग अरेस्ट sajid khan भी ट्रेंड चला। बता दें कि ये पहली बार नहीं है जब sajid khan पर इतने गंभीर आरोप लगे हैं। जब मीटू मूवमेंट चल रहा था उस वक्त sajid khan पर करीब चार महिलाओं ने आरोप लगाए थे, जिसमें से एक पत्रकार भी शामिल थी। अब आगे इस केस में क्या होगा, क्योंकि sajid khan पे पहले भी कई गंभीर आरोप लग चुके हैं और एक बार फिर से किसी मॉडल ने आरोप लगाए हैं, तो जाहिर है इसमें कुछ केस दर्ज किया जाएगा। लेकिन बता दें कि जब पिछले बार इन पर आरोप लगे थे तो हाउसफुल फोर के निर्माताओं ने फिल्म के निर्देशक के रूप में sajid khan का नाम हटा दिया था। और जब साल 2018 में मीटू मूवमेंट चला था उस वक्त कई बड़े एक्टर्स, डायरेक्टर्स और प्रोड्यूसर्स के नाम भी सामने आए थे, जिसके बाद लोगों ने काफ़ी गुस्सा और नाराज़गी जाहिर की थी, ये कहते हुए कि फ़िल्म इंडस्ट्री में महिलाएं ज़रा भी सुरक्षित नहीं हैं और महिलाओं को इस तरह से सामने आकर बोलना चाहिए ताकि इस तरह की हरकतें बॉलीवुड में रुक सकें। उस वक्त कई महिलाओं ने आके सामने अपनी बात रखी भी थी, लेकिन उसमें से कुछ ऐसे लोग भी शामिल थे जिन्होंने झूठा केस, झूठे आरोप लगाए थे जो कि सिद्ध हुए थे। तो वहीं कुछ लोगों पर वाकई में सही आरोप थे और ये भी सिद्ध हुए थे। फिलहाल एक तरह से ऐसा लग रहा है कि फिर से एक मीटू कैंपेन शुरू हो सकता है, जिस तरीके से ये मॉडल ने sajid khan पर फिर से आरोप लगाया। हो सकता है कई और लोग भी सामने आकर अपनी बात रखें। फिर से एक बार देखना होगा कि आगे किस तरह से sajid khan पर कार्रवाई होगी, किस तरह से मॉडल को न्याय मिलेगा या नहीं, ये हम आपको आगे बता देंगे। अगली खबर यह है कि तेलुगु टीवी इंडस्ट्री के एक्ट्रेस कोंडापल्ली श्रावणी ने अपने घर में सुसाइड कर लिया। मंगलवार को श्रावणी अपने कमरे में गई और दरवाज़ा उन्होंने अंदर से बंद कर लिया था। परिवार ने सोचा शायद वो कुछ कर रही होंगी, लेकिन जब काफ़ी देर तक श्रावणी बाहर नहीं आई तो सबने मिलकर दरवाज़ा तोड़ा और उन्हें फांसी पर लटका हुआ पाया। श्रावणी को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। तो वहीं एक्ट्रेस की आत्महत्या करने के बाद उनके परिवार वालों का आरोप है कि श्रावणी ने ये कदम तब उठाया जब हैदराबाद पुलिस ने उनकी शिकायत पर एक्शन नहीं लिया। परिवार के अनुसार श्रावणी टिकटॉक पर मिले एक व्यक्ति देवराज रेड्डी द्वारा किए जा रहे शोषण से काफ़ी तंग आ चुकी थीं और इसके चलते उन्होंने फांसी लगाकर जान दे दी। हालांकि पुलिस ने अपने ऊपर लगाए सभी आरोपों को खारिज किया है कि उन्होंने देवराज पर कोई एक्शन नहीं लिया। तो वहीं पुलिस के अधिकारी नरसिम्हा रेड्डी के अनुसार परिवार श्रावणी और देवराज के रिश्ते से खुश नहीं था, जिसके चलते मंगलवार को श्रावणी की इस बात पर अपनी मां और भाई के साथ एक लंबी बहस भी हुई थी। फिलहाल परिवार के आरोप के बाद पुलिस की एक टीम आंध्र प्रदेश के काकीनाडा शहर पहुंच चुकी है, जहां पर वो देवराज को गिरफ्तार करने गई है। परिवार का ये भी आरोप है कि देवराज श्रावणी से पहले भी एक लाख रुपए लेकर फ़ोटो डिलीट करने पर राज़ी हुआ था, लेकिन वो और भी पैसों की मांग कर रहा था। श्रावणी इससे काफ़ी परेशान हो चुकी थी, जिसके बाद उन्होंने 22 जून को पुलिस में इसकी शिकायत दर्ज कराई थी, लेकिन इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई, जिसके बाद श्रावणी ने ये कदम उठाया। ये आरोप परिजनों का है। वहीं बता दें कि इस मामले में पुलिस अपनी तफ्तीश शुरू कर चुकी है। वो जांच कर रही है कि देवराज के पास किस तरह की श्रावणी की तस्वीरें थी जो उसको डिलीट करने के लिए वो इतने पैसों की मांग कर रहा था। तो वहीं वो ये भी पता लगा रहे हैं कि परिवार के सभी आरोप सच हैं या नहीं। फिलहाल पुलिस इस मामले में तेज़ी से जांच कर रही है। और बता दें कि श्रावणी को टीवी शो मनासु ममता और मौना रागम से पहचान मिली थी। यहाँ से वो काफ़ी फेमस हुई थी। उनकी आत्महत्या की खबर जैसे ही बाहर आई, उनके फैंस ने काफ़ी शोक जाहिर किया और कई लोग हैरान हो गए जान के कि इतनी जल्दी उन्होंने इतना बड़ा और ये कदम उठाया, क्योंकि श्रावणी को अभी सिर्फ आठ साल ही हुए थे फ़िल्म इंडस्ट्री में काम करते हुए और इस तरह से उनका आत्महत्या कर लेना सभी को हैरान करता है। एक्टर ishan khattar और एक्ट्रेस अनन्या पांडे की अपकमिंग film khali pili पहले से ही ट्रोलर्स के निशाने पर है और अब इसके हाल ही में रिलीज़ हुए गाने पर भी विवाद मचा हुआ है। स्टार किड स्टार फिल्म होने के कारण इसके ट्रेलर को बुरी तरह से ट्रोल किया गया था और इसे काफ़ी डिसलाइक भी मिले थे। अब इसके बाद फिल्म khali pili के गाने बियॉन्से शर्मा जाएगी पर भी मेकर्स को काफ़ी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है।
इस विवाद की एक वजह है कि गाना रंग भेद को बढ़ावा देता है, तो क्योंकि इसके बोल हैं तुझे देख के गोरिया बियॉन्से शर्मा जाएगी, और दूसरी वजह है कि इस गाने में पॉप स्टार बियॉन्से का नाम इस्तेमाल किया गया है, जो कि उनकी परमिशन के बिना लिया गया। इसी के चलते सॉन्ग के रिलीज़ होते ही ट्रोलर्स ने इस गाने को ब्लैक लाइव्स मैटर मूवमेंट से जोड़कर जमकर ट्रोल किया। तो इसके साथ ही बता दें कि पॉप सिंगर बियॉन्से ने करीब 10 साल पहले अपने नाम का ट्रेडमार्क रजिस्टर करवा लिया था। इतना ही नहीं, उन्होंने इसके लिए एक लंबी कानूनी लड़ाई भी लड़ी थी। गाने में ट्रेडमार्क यूज़ करने पर मेकर्स पर लीगल एक्शन हो सकता है, जिसके कारण अब मेकर्स ने इस गाने को फिर से लिखने की तैयारी भी कर ली है। फिलहाल अभी तक इस मामले में बियॉन्से या फिल्म के प्रोड्यूसर्स की ओर से कोई भी जवाब सामने नहीं आया है। तो वहीं फिल्म khali pili जो जी प्लेक्स पर 2 अक्टूबर को रिलीज़ होने वाली है। ये फिल्म पहले से इसलिए निशाने पर रही है क्योंकि इसमें स्टार किड अनन्या पांडे और ishan khattar हैं और इन दिनों बॉलीवुड में नेपोटिज्म पर बहस लगातार जारी है। कोई भी ऐसी फिल्म या उसका ट्रेलर रिलीज़ होता है जिसमें स्टार किड्स एक्टर या एक्ट्रेस होते हैं, उसको आजकल ट्रोलर्स पूरी तरह ट्रोल कर रहे हैं। इसके चलते इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज़ हुआ था तो इसे काफ़ी लोगों ने ट्रोल किया था, लेकिन अब इस गाने के कारण इसको और भी ज़्यादा ट्रोल होना पड़ा। खैर, गाने के बोल भी इस तरह से थे जो किसी को भी सही नहीं लगे, क्योंकि इन दिनों जब एक तरीके से ये मूवमेंट चल रहा है, ब्लैक लाइव्स मैटर हैशटैग काफ़ी चल रहा है इन सबको लेकर, तो उस बीच ये गाना कई लोगों ने इसे रंग भेद की बात इस पर कही। जिसके बाद अब शायद मेकर्स इस गाने को फिर से लिखेंगे, लेकिन अभी तक इस पर कुछ भी ऐसा सामने नहीं आया है। लेकिन इस गाने को लेकर सोशल मीडिया पर लगातार विवाद जारी है। तो वहीं आगे जो भी होगा इस खबर में हम आपको अपडेट करेंगे। लेकिन हफ्ते भर की टॉप खबरों को जानने के लिए आप बने रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम के साथ। अगले हफ्ते फिर से हाजिर होंगी नई खबरों के साथ। तब तक देखते रहिए सत्य हिंदी डॉट कॉम। नमस्कार।
सत्य हिंदी के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।